को फिट करते हैं अपनी डोमिनार पे, यहाँ ऐसे करके बैठ जाएगा। सूख गया, अभी कुछ ऐसा दिख रहा है, ये कुछ ऐसा लग रहा है। चलो भाई अब निकलेंगे टापो टाप। आप सभी ने वो गाना तो सुना होगा जिसका था मुझे इंतज़ार वो घड़ी आ गई आ गई। तो मुझे था इंतज़ार इस पार्सल का, और ये पार्सल है grand pitstop से मैंने मंगवाया है, और इसके अंदर है एक GPS mount जो कि KTM 290 adventure का है। इसको मैं फिट करने वाला हूँ अपनी डोमिनार में, तो देखते हैं कैसा है, खोलते हैं भाई। भाया खुल गया अपना डब्बा। ओके, ये कुछ ऐसा दिखता है भाई। ये है अपना GPS mount जो मैंने मंगवाया था, और ये नीचे बेस ब्रैकेट है, इसकी स्क्रू लगे हुए हैं और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो चलो अभी चलते हैं और इसको फिट करते हैं अपनी डोमिनार पे, देखते हैं क्या अल्ट्रेशन की ज़रूरत पड़ेगी। अगर अल्ट्रेशन की आवश्यकता पड़ेगी तो ओनली यही अल्टर करना पड़ेगा, इसकी जो बेस ब्रैकेट है, बाकी तो ऊपर से अलग से फिट है। सबसे पहले तो मैंने ये GPS mount क्यों मंगवाया मैं बताता हूँ आपको। जो डोमिनार का जो GPS mount है वो ये है। ये जो GPS mount है, अगर इसके ऊपर आप कभी कैमरा वगैरह फिट करते हैं, उसका जो क्लैंप जो माउंट करते हैं और उसको टाइट करते हैं, तो ये प्लास्टिक का उन्होंने दे रखा है, और ये प्लास्टिक का जो है ये फिर डिफॉर्म हो जाता है। जितना टाइट करोगे उतना ये टाइट होता जाता है और ये हिलने लगता है। उसके चलते मुझे ज़रूरत पड़ी ये अपना नया GPS mount order करने की। ये जो है वो GPS mount यहाँ ऐसे करके बैठ जाएगा, ऐसे करके इसको मैं फिक्स करूँगा। पहले तो इसको मैं खोल लेता हूँ, फिर देखते हैं कि अल्ट्रेशन की आवश्यकता है या नहीं है। तो ये भाई खोल दिया मैंने इसका, जो ये छोटा सा है इसके ऊपर माउंट करता था, और ये बना है प्लास्टिक का, और इसके बीच में जो गैप है ना, गैप के चलते जब जितना टाइट करोगे उतना वो ये दब जाता था और वो टाइट होता ही नहीं था। तो बस इसको अभी देखते हैं लगा के कैसे लगता है दूसरे वाला। ये जो ब्रैकेट है ना थोड़ी सी बड़ी है, ये इसको थोड़ा सा अंदर की तरफ बेंड करेंगे तो मे भी काम बन जाए।
<laughs> सो गाइस बहुत मेहनत कर ली मैंने, बट मुझे लग रहा है कि मुझे किसी फैब्रिकेशन शॉप पे जाना पड़ेगा और वहीं जाके उसका जो ब्रैकेट है उसको सही तरीके से एडजस्ट करवाना पड़ेगा। सो चलते हैं भाई, इधर पास में ही फैब्रिकेशन शॉप है, वहाँ पे चलते हैं, करवा के लेके आते हैं काम अपना। ये वाला जुगाड़ हो गया तो फिर कैमरा माउंट हो सकता है यहाँ पे अपना। ये वाला जो माउंट है वो भी वहीं शिफ्ट कर सकता हूँ आगे GPS mount पे ना मैं। अगर ये लग गया तो फिर सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। देखो लोग घास लेके आ रहे हैं ना, आजकल घास की कटाई चल रही है। अभी ये जो घास है इसको ये सुखा के रख लेंगे और उसके बाद में सारा साल इस्तेमाल करेंगे। और मैं भी जा रहा हूँ हल्द्रा में, वहाँ पे फैब्रिकेशन शॉप है, भाई हैं एक जो काम करते हैं वेल्डिंग का, तो चलो उन्हीं के पास चलते हैं। अगर वो होंगे अवेलेबल घर पे, घर के साथ में ही उनकी दुकान, तो काम हो जाएगा मेरा। अब बाइक की चेन का इशू है, सूख गई है, इसको भी साफ़ करके ना लूब करना पड़ेगा एक बार। चलो जी हम बस पहुंच ही जाएंगे, पास में ही है दुकान इधर इनकी, होंगे तो काम हो जाएगा। वैसे तो बढ़िया भाई, मैं थोड़ा ही आया काम कराना एक छोटा दिया भाई मिल गए दुकान पे। सो जो ब्रैकेट है ना वो नई बनाएंगे अभी हम। ये जो ब्रैकेट है वो वैसे फिट तो हो जाएगी ना, पर हिल रही है, तो हम नई ब्रैकेट बना रहे हैं और उसको नई ब्रैकेट के ऊपर वो जो ऊपर GPS mount है उसको फिक्स करेंगे। सो चलो भाई काम अपना हो गया और फिक्स करने के बाद में कुछ ऐसा दिख रहा है, ये देखो भाई ऐसा। अभी इसके ऊपर वो बार लगेगा डंडा और इस पर मैं स्प्रे पेंट करूँगा अभी जाके। ये हमारे भाई सिंपल भाई, इनसे काम करवाया है, thank you भाई। Okay thank you. सो ये मैंने फिक्स करवा लिया इधर ही, मेरे घर के पास में ही थी एक शॉप ना फैब्रिकेशन की, जानने वाले थे भाई, कर दिया उन्होंने। ऐसे दिख रहा है भाई, इसके ऊपर अभी रोड लगाएंगे चल के, ठीक है भाई। और उसके बाद अभी लंच का टाइम हो चुका है वैसे, हैं। लंच के बाद में मैं शायद जाऊंगा इसके लिए हिल रहा है, टाइट करना पड़ेगा थोड़ा सा, हिल रहा है, आवाज़ कर रहा है, वाइब्रेट हो रहा होगा हल्का फुल्का सा, तो इसको तो एडजस्ट कर लूँगा मैं। एंड लंच के बाद मैं जाऊँगा फिर स्प्रे पेंट लेके आने के लिए ना। चलो जी काम हो गया। ब्रैकेट हमने नहीं बनाई, वो ब्रैकेट जो थी ना उसमें फिर मॉडिफिकेशन हो नहीं सकता था, करा पर वो उतना सही से बना नहीं, फिर भाई ने वो इसकी ब्रैकेट जो है, बेस ब्रैकेट जो है वो नहीं बना दी। चलो ये काम भी कर लिया। और भाई ऐसे होते हैं जुगाड़, इंडिया में किसी भी चीज़ का जुगाड़ हो जाएगा। <laughs> मेरे को एक्चुअली चाहिए था एक GPS mount ना, जिस पे मैं माउंट कर सकूं, कैमरा और फ़ोन दोनों माउंट हो जाएंगे इस पे, कैमरा भी माउंट कर सकते हैं तो वो इजीली माउंट हो जाएगा। चलो भाई घर पहुंच गए। सो भाई अभी मैं जा रहा हूँ उसके लिए स्प्रे लेने के लिए, और इसका जो अलाइनमेंट जो हमने किया था ना, हल्का सा वाइब्रेशन है, तो मैं सोच रहा हूँ कि जो बेस ब्रैकेट है और जो माउंट है उसको आपस में वेल्ड ही करवा देता हूँ। तो मैं दुकान से निकलूंगा, वेल्ड करवाते हुए फिर मैं जाऊँगा, ब्लैक कलर की स्प्रे लेके आऊँगा और फिर माउंट पे मारूंगा। सो चलते हैं गाइज। एंड टायर का भी पता करना है मुझे, ठाकुर द्वारा जाना पड़ेगा, तो हम जा रहा हूँ भवारना तक, तो ठाकुर द्वारा जाके टायर का पता वगैरह भी कर लूँगा साथ में। सो भाई वेल्डिंग का काम हो गया और अभी निकल रहा हूँ वापस भवारना के लिए। पीछे से शॉर्टकट है और मैंने वेल्डिंग करा दिया, अभी सुंदर लग रहा है। मैं घर से आते टाइम ना कैमरा ऑन करना भूल गया था तो उसको कवर नहीं किया मैंने, पर वेल्ड हो गया। अभी जा रहा हूँ मैं भवारना, वहाँ पे मुझे वहाँ से मैं बाय करूँगा एक ब्लैक स्प्रे जो इसके ऊपर करनी है पेंट, और टायर का पता करूँगा ठाकुर द्वारा में जाके और फिर वापस आ जाऊँगा। ये रास्ता भी अच्छा ही है, बढ़िया है अभी तक। मैंने सोचा कहीं टूटा फूटा होगा, बट नहीं, मैं बहुत टाइम के बाद आया यहाँ से। लो जी आ गया भवारना भी। और पहले मैं सोच रहा हूँ कि ठाकुर द्वारा जाके आ जाता हूँ, नहीं तो टायर शॉप जो है 6 बजे बंद हो जाती है, अभी तो 5 ही बजे हैं। अच्छा ये जाने के लिए रेडी है हमारे घर। हाँ ये जाएगी सनहू लिखा हुआ ना, चौहान, चौहान जी जाएंगे सनहू।
चलो ये है, इस बंदे को मैंने पिछले कल से 3-4 बार फ़ोन किया ना, पर इसने उठाया नहीं। इनसे बात करनी है मुझे। भैया नमस्कार, MRF के टायर्स रखते हैं आप? हाँ MRF के नहीं रखते या डील नहीं करते MRF के साथ? कोई करता होगा इधर? कांगड़ा से पहले कोई नहीं करेगा। Okay thank you. हाँ जी, नहीं अभी तो नहीं जाऊंगा मैं, आज तो लेट हो गया।
कांगड़ा साइड जा रहे हो?
हाँ जी, बनूरी में भी है MRF वाला?
बनूरी
हाँ जी, अच्छा अच्छा,
उनकी एजेंसी वहाँ, वो मोड़ नहीं है बड़ा बनूरी वाला, पीछे ही है जहाँ बड़ा मोड़ नहीं है ऐसे उसके साथ
हाँ जी, हाँ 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 ठीक है अंकल जी, thank you.
एक ही है वो, और कांगड़ा भी उन्हीं की है ना, एजेंसी है।
अच्छा ठीक है जी। तो यहाँ बनूरी में बताइए सोप, एक बार चक्कर मार के आता हूँ। भाई टाइम हो रखा है 6:33, अंधेरा हो गया इधर ही। अर्बन ऑटोमोटिव्स है, यहाँ पे बैठा था भाई के पास में, इनका सर्विस भी करते हैं सभी बाइक्स की और राइडिंग गियर्स के साथ में डील भी करते हैं, बाइक्स के पार्ट्स वगैरह और सर्विस वगैरह करते हैं और accessories भी मिलती हैं इनके पास में ना। इनसे गपशप मारी और रिम रूम के लिए मैंने बात करी है इनसे, बाइक का रिम और टायर्स भी शायद बोल रहे हैं कि मैं चेक कर लूँगा, अगर अवेलेबल होंगे तो मंडे तक बताएंगे। मुझे पेंट की जो चाहिए थी ना स्प्रे ब्लैक की, वो भी इन्हीं के पास मिल गई मुझे। फ्यूल डलवा ही लेते हैं इधर। क्या रेट है स्पीड का?
101 रुपया।
पाई दिया।
दिनेश फुल जो लाई दी।
डेंसिटी क्या है इसकी? 748.3।
चलो भाई अब निकलेंगे टापो टाप, अब नहीं रुकेंगे कहीं। रोड का चल रहा है काम, पूरे पत्थर ही पत्थर है रोड पे ना, ये नालियाँ बना रहे हैं पक्के वाली, ड्रेन सिस्टम। और अभी पहुंच जाऊंगा मैं 3-4-5 मिनट में घर पे ना। टाइम हो रखा है 7:43। हाँ, इतना ही अनुमान था कि इतने बजे पहुंचूंगा घर पे। एडिशनल लाइट्स जो मैंने लगवा रखी हैं इसका कितना फ़ायदा है, विजिबिलिटी कितनी इन्हेंस हो जाती है रात के टाइम पे। ये है mad dog alpha, mad dog की लाइट्स बहुत अच्छी हैं, बहुत अच्छी। मैड डॉग डेल्टा है, अल्फ़ा है। अल्फ़ा मुझे सबसे बेस्ट क्वालिटी की लगी। डेल्टा मैं और लगवाऊंगा, मैड डॉग डेल्टा वो मंगवानी पड़ेगी, उसकी फिटिंग करवाऊंगा एडिशनल। पहुंच गया घर में भाई 47, हाँ 4 मिनट में। <laughs> चलो भाई पहुंच गए घर।
कल रात को घर पहुंचते पहुंचते हो गया था अंधेरा, और तो काम जो था बाकी जो उसको पेंट करने का था वो हुआ नहीं, सो मैं भी करने वाला हूँ। तो कुछ लुक ऐसी आ रही है इसकी, और अभी मैं इसको खोलूँगा। चलो भाई चेक कर लेते हैं, माउंट सूख गया होगा अपना, और उसको माउंट भी कर देते हैं वापिस। सारा दिन हो गया, अभी धूप भी चली गई है, शाम होने आई है, 4 बज चुके हैं भाई। सूख गया, अभी कुछ ऐसा दिख रहा है। अभी लुक इस कलर के साथ मैच होगा ना पूरा, ये ग्रीन ब्लैक, और इसी के साथ ही मैच कर जाएगा। पहले ये था ऑरेंज। चलो माउंट करते हैं। सो गाइज फाइनली मैंने ये ब्रैकेट जो है GPS mount वापस फिट कर दिया है, और अपना जो मोबाइल होल्डर है वो भी इस पर लगा दिया मैंने। ये देखो कितना सुंदर लग रहा है। मैंने इसकी जो है ना अभी वो निकाल रखी है विंड स्क्रीन, दिखाने के लिए आपको कि कैसा लग रहा है। ये कुछ ऐसा लग रहा है पूरा सेटअप। यहाँ पे इसी ब्रैकेट पे मैंने ये GPS mount modified करके, इसकी ब्रैकेट मॉडिफाइड करके लगा दिया। अभी मैं जैसे इसको पूरा विंड स्क्रीन वगैरह लगा देता हूँ और उसके बाद चलते हैं टेस्ट राइड के लिए इसकी।
चलो हल्का फुल्का
हल्का फुल्का तो हिल रहा है वैसे, पर ये टाइट हो गया है। सबसे अच्छी बात ऐसी है कि कैमरा का जो माउंट है ना वो टाइट हो गया है उस GPS mount पे। वो गाइज आपने वीडियो में देखा कि 30-40 की स्पीड में अगर आप GPS mount पे अपना एक्शन कैमरा माउंट करते हैं तो वो स्टेबल रह रहा है, उसके बाद थोड़ा सा हिलना स्टार्ट हो गया। तो ये था ब्लॉग जो कि मैंने GPS mount के बारे में बताया। KTM 290 adventure के GPS mount को अपनी डोमिनार में लगाया, थोड़ा सा अल्ट्रेशन करके उसकी बेस ब्रैकेट में। I hope आप सभी को ये ब्लॉग पसंद आया होगा और इसी के साथ मैं इस ब्लॉग को एंड कर रहा हूँ गाइस। अगर आप मेरा कंटेंट पसंद कर रहे हैं तो वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। और जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ऐसी मज़ेदार वीडियो देखने के लिए। और गाइज मैं मिलूंगा आप सभी से एक और नए ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए bye bye, take care guys, ride safe, stay safe.